Hello everyone, आज का हमारा topic है WhatsApp को कैसे secure रखें Recently news में आपने कई चीज़ें सुनी होंगी कि WhatsApp के messages from famous celebrities discuss हो रहे थे कि D ने कहा A से माल है क्या और कई सारी चीज़ें किस तरह होते हैं ये WhatsApp के hacks और किस तरह हम अपने आपको secure रख सकते हैं आज इस less than 5 minutes के वीडियो में हम definitely सीखेंगे Before I move on, इस channel को definitely subscribe करिये और bell icon दबा दीजिए हम लोग इसी तरीके के informative videos बनाते रहते हैं अब बढ़ते हैं हमारे सबसे पहले important security step पर जो है two step authentication ये आपको कैसे करना है आपको WhatsApp खोलना है, आपके 3 dot पर जाना है, security section में जाना है और two step authentication पर click करना है जब आप two step authentication पर click करते हैं तो वहाँ पर आपको एक six digit pin enter करने के लिए कहा जाएगा ये pin जो है ये आपका एक personalized pin है और अगर आपको ये और device में login करते हैं तो आपको ये pin देना अनिवारिय होगा साथ में एक recovery email का भी option है यहाँ पर WhatsApp hack होने के possibilities कम हो जाती है because what happens is that ये जो pin है ये आपके मन में है तो कोई आप से ये चुरा नहीं सकता जैसे OTP हुआ या फिर login हुआ या QR code हुआ so बहुत important है कि आप अपना two step authentication on रख है coming to the next one which is very common बट लोग इस्तमाल नहीं कर रहे हैं इसे जो है fingerprint lock अब लोग मुझे कहेंगे fingerprint lock तो मेरे phone में already है ये fingerprint lock आपका app specific setting है जो WhatsApp के अंदर ही inbuilt है अगर आप WhatsApp के settings में जाएंगे तो आपको security section में आपको fingerprint enable का option मिलेगा ये आपने notice करा होगा आप किसी को भी अपना phone देते हैं photo के लिए या फिर कुछ काम के लिए और वो जट से WhatsApp आपका देखना शुरू कर देता है ये इस से बचने के लिए बहुत ही आसान तरीका है fingerprint enable कर लीजिए WhatsApp का तो अगर कोई आपको WhatsApp खोलने की कोशिश करेगा चेक करने कोशिश करेगा तो आपका fingerprint बिना वो चेक नहीं कर पाएगा Coming to the third option which is something which is not actually talked about much by WhatsApp as well अगर आप आपके chats as well as backup section में जाएंगे आप notice करेंगे कि एक by default backup को option है जो आपने Google Drive में दिया हुआ है WhatsApp is actually encrypted when it is transacting between two people end-to-end encryption जो बहुत ही बढ़िया है लेकिन बहुत important चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि ये encryption जब आप Google Drive में backup ले लेते हैं यही एक कारण था कि media में जो chats आए हैं, कुछ channel लोंने चलाए हैं वो सारे backup से ही retrieve किये गए थे तो मेरा suggestion यह होगा कि अगर आपके कुछ sensitive discussions या फिर कुछ हो रहा है WhatsApp पे जो आप नहीं चाहते backup हो आपकी financial information आप discuss कर रहे हैं, कुछ चीज़ें हैं जो sensitive हैं तो आप इन्हें backup on मत रखिए क्योंकि by default रात को दो बजे WhatsApp आपका सारा chats backup करके आपके Google Drive में रख देता है तो उसका encryption हट जाता है Coming to the fourth suggestion I want you to do to keep your WhatsApp safe is कई बार आपने देखा होगा random लोग आपको एक group में add कर लेते हैं इसको avoid करने के लिए भी बहुत ही आसान तरीका है आप sections में जाएंगे groups के जहां पर आप notice करेंगे कि you have an option that who can add you in a group यहां पर आप contacts only वाला section को click कर लीजे जैसे आप contacts only वाला section click कर लेंगे तो जो आपके जानकार लोग हैं वो ही आपको group में add कर पाएंगे and final suggestion जो fifth है हमारा वो बहुत ही आसान और simple है बट कफी लोग जो है वो miss out कर जाते हैं कोई भी links जो आपके पहचान की नहीं है या फिर आपको कोई ऐसी deal या कुछ ऐसा दे रही है जो malware भी हो सकती है तो आप ध्यान रखियें कि उस पर click नहीं करें क्लिक करने पर कई बार whatsapp का data आपका hack हो सकता है ये पांच तरीके थे जो हमने less than five minutes में सोचा कि आप लोगों को explain करें आप अपना whatsapp secure कर सकें so if you like this video then do share it with your friends उन्हें भी अपना whatsapp secure करने का मौका दें और हम लोगों को एक छोटा आसा gift दे दें subscribe कर दें like कर दें और bell icon दबा दें कि जब भी हम online एक video put करें तो आपको notification चला जाएगा subscription बिलकुल free है ये हमें motivation देता रहेगा thank you so much see you again bye bye